बीते दिनों ससुराल में आग से जलकर हुई नवयाता की मौत के बाद परिजनों ने ससुराल वालों पर लगाया हत्या का आरोप पुलिस अदिच्छक को ग्यापन सौपकर की उचित कारवाही की मांग गोवन गय थानच शेतं तरगय पाती की रहने वाली हेंबता का विवाद 24 फरवरी को मौव बंच के दोगावा निवासी राजेस पतेल के साथ हुआ था पर यनों का आरोप है कि जब उनके बेटी दूसरी विदाई में घर आई तो उसने बताया कि उसके ससुराल वाले दो लाक रुपर दहेच की मांग कर रहे हैं और उसके लिए उसे पतारिक कर रहे हैं उसके बाद जब उनके पत्री 18 अपरेल को वापस ससुराल गई उसके बाद उनके बेटी के ससुराल पहुँचे तो देखा उसके सरीर में कई जगे चोट के निसान हैं उनका आरोप है कि उनकी बेटी को दहेच के लालस में मार कर जला दिया गया है अपने बेटी को इनसाफ दिलाने और आरोपियों की गरिफतारी की मांग को लेकर मुलतिका के माईके वाले गुरुआर को पुलिस अजचक कारेले पहुचे और गापन साथ का उचित कारवाही की मांग की हमने बोला ठीक है फिर अठारा को आए और भुला ले गया तो बच्ची हमारी पहली बताए थी कि हमको टाक्ते हैं माते हैं कि इतना दो लाग रुपया और एक गाड़ी हमको चाहिए हमारी बच्ची बच्ची बताए था हमने कहा कि यह हुआ हुआ हूँ पेंशे फिर हम द देखा उसको तो ताला बन खराते हैं फिर सुभी नवाई देखा पुलिस वा गया है हमको ऐसा लगता है कि मार करके उसके उसके उपर मंटी कत्या लगा तक आग लगा थी है उन्हीं बोलेने कि इसी आधार पर आपकर रिपोर्ट होगा हमारी रिपोर्टन लिकेंगा इन लिए भी भी ठीगा रहा को आप लोग बहान देखा वर्टन लिकेंगा बाते है उत्या पर आपकर आप लोग बहाने है